हेलो फ्रेंड्स, health recoup channel में आप सभी व्यूअर्स का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ कमेंट करके एक ऐसी समस्या सामने आई है जो कि सर्दी, गर्मी, बरसात ये समस्या कभी भी हो सकती है। खासकर सर्दियों में ये समस्या ज़्यादा आती है। तो जिनको भी ये समस्या है वो मैं इसका समाधान अभी आपको बताऊंगा। तो समस्या कुछ इस तरीके से है। ये लिखते हैं, नमस्कार Health Recoup सर जी, मेरी उम्र 25 वर्ष है। मुझे मल त्याग करते समय दर्द होता है और गुदा के स्थान पर जलन होती है। गुदा में चने जैसा महसूस होता है, कब्ज़ रहती है। कृपया आयुर्वेदिक उपचार बताएं, आपका आभारी रहूँगा, धन्यवाद। तो देखिए, इस तरीके से कुछ इनकी समस्या है। ये इनकी समस्या हो सकती है या कई भाइयों और ऐसी बहनों की समस्या ऐसी रह सकती है। चाहे 25 वर्ष उम्र हो, ये इससे कम उम्र में भी ये समस्या आ जाती है या इससे अधिक उम्र वालों को भी ये समस्या आ जाती है। अगर इस तरीके से समस्या किसी की है तो किस तरीके से उसको हमें ठीक करना है। तो देखिए, ये समस्या जो आई है इसको अब हमें ठीक कैसे करना है, चलिए उसके बारे में अब हम जान लेते हैं। तो देखिए, जो इसका समाधान है वो इसी समस्या में छिपा हुआ है। देखिए, अभी हम जो ये जादू करने वाले हैं इसमें इसका समाधान निकल आएगा। तो समाधान कुछ इस तरीके से है कि आपको बैद्यनाथ की अभयरिष्ट 15 से 20 मिलीलीटर तक लेनी है। इसके बाद आपको बैद्यनाथ की ही अर्शकुठार और अर्शोघ्नी वटी लेनी है। और इसी तरीके से पायराइड मलम आता है इनका बैद्यनाथ का, वो भी गुदा के स्थान पे लगाना है। तो देखिए, ये तो जो समाधान था वो मैंने आपको बता दिया है। अब मैं आपको ये दवाइयाँ दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये काम करती हैं। तो देखिए, ये बैद्यनाथ की अभयरिष्ट है। इसको आपको लेना होता है खाना खाने के बाद 15 से 20 मिलीलीटर पानी के साथ मिलाइए और खाना खाने के बाद इसको पी लीजिए। दिन के खाने के बाद भी पी सकते हैं और शाम को भी इसी तरीके से 15-20 मिलीलीटर पानी में मिला के पी लीजिए। तो इससे आपकी कब्ज़ ठीक होगी, पेट आपका खुल के साफ़ होगा, दस्त साफ़ आएगा, जिससे ये समस्या धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी। ये बैद्यनाथ की अर्शकुठार है और ये बैद्यनाथ की ही अर्शोघ्नी बटी है। इनकी एक एक गोली आपको लेनी है और इसको सुबह शाम आप खा सकते हैं पानी के साथ।
तो अर्श कुठार और अर्शोघ्नी वटी इतनी फ़ायदेमंद साबित होती हैं, तो ये Constipation और Piles के लिए ही सुप्रसिद्ध दवाइयाँ हैं। और मैं बहुत ही जो अति उत्तम दवाइयाँ होती हैं, जो सुप्रसिद्ध दवाइयाँ होती हैं आयुर्वेद में, मैं वही दवाइयाँ आपको रिकमेंड करता हूँ। तो ये हानि रहित दवाइयाँ हैं, इनको आप निसंकोच ले सकते हैं। ये अर्श कुठार और अर्शोघ्नी वटी कब्ज़, आपकी जो गुदा में मस्से निकल आए हैं और अगर ब्लीडिंग भी होती है, खून गिरता है, तो उसमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। इसका खाने का तरीका मैंने आपको बता ही दिया है। साथ में आप अभयरिष्ट लेंगे तो अभयरिष्ट से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये देखिए, इस तरीके से आपकी ये अर्शोघ्नी वटी हो गई और ये अर्श कुठार। तो देखिए कुछ इस तरीके से इनका पायराइड मलम भी आता है। तो बैद्यनाथ की ये तीनों चारों जो कॉम्बो दवाइयाँ हैं, आप कब्ज़ में, आपको पाइल्स की शिकायत है, गुदा में जलन होती है, गुदा से खून गिरता है और बहुत ही कष्टदायक मल उतरता है आपका, यानी कि इतना सख्त मल हो जाता है या सॉफ्ट मल भी होता है तो भी उसमें बहुत दर्द होता है या फिर ब्लीडिंग भी साथ में होती है। तो ये अगर समस्या है, किसी भी आयु वर्ग के हैं, कोई भी आपका जेंडर है, तो ये दवाइयाँ बिल्कुल हानि रहित दवाइयाँ हैं। इन दवाइयों के सेवन से आपकी समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इनका सेवन करने से कोई भी हानि नहीं होती, सिर्फ लाभ ही लाभ मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप ये दवाइयाँ लाके अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए okay, take care, bye bye.
धन्यवाद।